रिशब पंत ने जिस तरह इंगलेंड के गेंदबाजों की वंडे सीरीज में भी जम कर धुलाई की और आखरी वंडे में काउंटर अटेक किया उसके बाद पाकिस्तान के पुरक अप्तान इजमा मुलहक रिशब पंत के टैलेंट के दिवाने हो गए इजमा मुलहक ने रिशब पंत को गजब का खिलारी बताते वे कहा मैं जब रिशब पंत को खेलते देखता हूँ तो सोचता हूँ कि इसके पास कैसा दिमाग है जो दबाओ ही नहीं लेता इंग्लेंड और भारत के बीच रिशब पंत का खेल ही निनायक फेक्टर साबित हुआ मैंने लंबे समय बाद ऐसा खिलारी देखा है जिसे नहीं पता की प्रेशर क्या होता है मैं उस्ट्रेलिया दोरे से उसे देख रहा हूँ कि रिशब पंत किस तरह बलेबाजी कर रहा है उस्ट्रेलिया में बड़े बलेबाजों के हाथ पैर फूल जाते हैं जब दबाओ आता है लेकिन रिशब पन्त ने जिस तरह वहां बल्लेबाजी की वैसा खिलाडी सिर्फ वीवियन रिचर्ड्स को माना जाता था इंग्लेंड के खिलाब आखरी बंडे में भी जब तीन विकेट गिर गए थे तो रिशब पन्त ने जो काउंटर अटेक किया उसने सारा दबाओ खटा दिया जिस तरह विराट कोली बोल्ड हुए थे उसके बाद लग रहा था कि विकेट काफी मुश्किल है लेकिन रिशब पन्त ऐसे खेले की विकेट जैसे बिल्कुल आसान है अगर रिशब पन्त ऐसे ही खेलता रहा तो एडम गिलकिस्ट और एमेस धोनी को भी पिछे छोड़ देगा क्या वाकई रिशब पन्त धोनी और एडम गिलकिस्ट से बड़े बलेबास बन सकते हैं आप इंजमामुल हक के इस बयान से कितना इतफाक रखते हैं कमेंट बॉक्स पर प्रिराइज जरूर दें